नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है। परागपुर में मलबे में दबे दो मजदूर कड़ी मशक्कत के बाद बाहर निकाले। तस्वीरें देख सकते हैं। परागपुर के गांव नंगल चौक में गुरुवार दोपहर अचानक उस वक्त बड़ा हादसा होने से टल गया जब वह जब वहां एक सत्संग घर में नंगे के निर्माण कार्य के दौरान अचानक भारी भरकम मलबा गिर जाने से दो मजदूर दब गए, जिन्हें कड़ी मशक्कत के बाद बाहर निकाला गया और उनकी नाजुक स्थिति को देखते हुए उपचार के लिए सिविल अस्पताल डाडासीबा पहुंचाया। घायलों की पहचान रविंद्र कुमार पुत्र बाबूराम व सुनील कुमार पंचायत गुरनबाड़ के रूप में हुई है। बता दें कि इस हादसे में एक व्यक्ति को वहां उपस्थित लोगों की मदद से निकाल लिया गया, वहीं दूसरे को निकालने को कड़ी मशक्कत जो है की गई। डाडासीबा सिविल हॉस्पिटल में प्राथमिक उपचार देने के उपरांत उसे टीएमसी रेफर किया गया। डाडासीबी डाडासीबा फायर चौकी प्रभारी अजय कुमार ने बताया कि घटनास्थल में एक व्यक्ति को करीब डेढ़ घंटे तक रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद उसे बाहर निकाला। तो दोस्तों, ये ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।